चलिए आप लोग देखिएगा, आप लोग के सामने हम एक सवाल लाए हैं, उसमें आप मेरा उद्देश्य क्या है कि आपका केंद्रक निर्देशांक सिखाना उद्देश्य है। तो चलिए आप लोग के सामने बोर्ड पे सवाल दिया हुआ, आप लोग पूर्ण तरह से इसको समझिएगा। क्या बोल रहा है सवाल नंबर कि एक त्रिभुज का शीर्ष दिया हुआ है, आपका ती, तीन कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, इसके केंद्रक निकालना है। क्या करना है कि त्रिभुज के आपको केंद्रक निकालना है। तो केंद्रक क्या होता है उसके बारे में आप लोग समझिए। तो हम लोग क्या करेंगे, त्रिभुज की बात है तो हम लोग क्या करेंगे, त्रिभुज पहले पार लेंगे। इसको हम लोग नाम देंगे ए, इसको हम लोग बी देंगे, इसको सी देंगे। देखिए इस सवाल को बनाने से पहले क्या करेंगे हम लोग, इसका बेसिक कंसेप्ट को पकड़ेंगे। जब बेसिक कंसेप्ट हम लोग को पता हो जाएगा तो सवाल को हम लोग सेकंडों में हल कर लेंगे। तो चलिए इसको हम लोग बेसिक को देखेंगे। जब बेसिक पता हो जाएगा तो सवाल हम लोग ऑटोमेटिक बना लेते हैं। चलिए इसको हम लोग क्या करेंगे, कोऑर्डिनेट मानेंगे एक्स वन, ये हो जाएगा एक्स वन बाई वन मान लेंगे। ए वाला को फर्स्ट कोऑर्डिनेट को हम एक्स वन और बाई वन मानते हैं। चलिए बी को हम लोग क्या करेंगे, एक्स टू और बाई टू मानेंगे। चलिए सी का हम लोग मानते हैं एक्स थ्री और हो जाएगा बाई थ्री हो जाएगा। हमसे सवाल में आपसे क्या पूछ रहा है, बोलिएगा कि सर सवाल में तो पूछ रहा है केंद्रक निर्देशांक निकालना है, तो बीच में होता है केंद्रक, इसको निकाल देंगे केंद्रक, इसको क्या बोलते हैं, केंद्रक निर्देशांक। इसको क्या बोला जाता है, केंद्रक निर्देशांक आपका निकालना है। तो इसका कुछ प्रॉपर्टीज होता है, इसका फॉर्मूला होता है, आप फॉर्मूला को पूर्ण तरह से देखिएगा। देखिए क्या करना है कि x1 वाला x1 के साथ सबको हम लोग क्या करेंगे, उसमें ऐड करेंगे, तो आपका x1 यहाँ पे हो जाएगा। चलिए ये आपका हो जाएगा x2 प्लस हो जाएगा x3 बटा के गो एक दो तीन, तो हम लोग क्या करेंगे, तीन से डिवाइड कर देंगे। यहाँ तक आप लोगों को क्लियर है। उसका बाद हम लोग चलेंगे बाई वाला को, तो बाई वाला को बाई के साथ हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे, तो ये आपका क्या हो जाएगा, बाई वन हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ये बाई टू हो जाएगा, प्लस बाई थ्री हो जाएगा, और बटा क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। चलिए ये आपका क्यों फार्मूला हो गया, तो आपका ये केंद्रक निकालने का फार्मूला होता है। केंद्रक निर्देशांक निकालने का फार्मूला क्या हो जाएगा, X one plus X two plus X three बटा three, Y one plus Y two plus Y three बटा थ्री होता है। ये फार्मूला के मदद से हम लोग क्या करेंगे, इस सवाल को हम लोग सेकंडों में हल कर लेंगे। तो आप लोग इसको क्या कीजिएगा, समझिएगा। हम लोग क्या करते हैं, यहाँ तक तो हम लोग क्या करेंगे, मिटा देते हैं इसको।
अब हम लोग क्या करेंगे, सवाल के ऊपर चलेंगे। तो आपका त्रिभुज का शीर्ष दिया हुआ है तो हम लोग त्रिभुज पार लेते हैं। चलिए इसको हम लोग ए मान लेंगे, इसको बी मान लेंगे, इसको सी मान लेंगे। देखिए आपको, आप लोगों को सिखाने में हमको इतना टाइम लगता है, तो ये सवाल आपका सेकंड में हल हो जाएगा। चलिए इसको ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया। फर्स्ट कोऑर्डिनेट कितना दिया हुआ है, चार है, चार छः है। सेकंड कोऑर्डिनेट दिया दो और माइनस टू है। थर्ड कोऑर्डिनेट दिया हुआ जीरो और टू दिया हुआ। चलिए आपसे क्या पूछ रहा है, केंद्र के निर्देशांक पूछ रहा है। तो इसका प्रॉपर्टी, जिसका फॉर्मूला हम आप लोगों को बताए हैं कि x one plus x two plus x three बटा थ्री होता है, y one plus y two plus y three बटा थ्री होता है। यहाँ तक क्लियर है। चलिए ये आपका क्या होता है, एक्स वन होता है, ये वाई वन होता है, ये आपका एक्स टू होता है, ये बाई ये बाई टू होता है, ये आपका एक्स थ्री होता है, ये आपका बाई थ्री होता है। तो चलिए एक्स वन के मान एक्स वन का रखेंगे, बाई टू का मान बाई टू को एक्स टू को रखेंगे, एक्स थ्री का मान एक्स थ्री का रखेंगे। तो आपका चार है तो चार को यहाँ पे ऐड करेंगे। चलिए प्लस टू है तो एक्स टू का मान टू है तो टू को ऐड करेंगे, एक्स थ्री का मान जीरो है तो जीरो को ऐड करेंगे और तीन से डिवाइड करेंगे। चलिए बाई वन का मान कहिएगा कि सर छः है तो छः को लिखेंगे, प्लस करेंगे। बाई टू का मान माइनस है तो प्लस माइनस क्या है यहाँ पे हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। अब बाई थ्री का मान मान आपका टू दिया हुआ है तो टू को लिखेंगे। अब बटा थ्री से हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। चलिए इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, छः बटा क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, प्लस माइनस आपका कट जाएगा, ये हो जाएगा छः बटा थ्री, इसको काटिएगा तो टू हो जाएगा, ये आपका टू हो जाएगा। तो आपका केंद्रक निर्देशांक कितना हो गया, केंद्रक निर्देशांक का फॉर्मूला लगाएं तो कितना हो गया, टू हो गया, टू निकल गया। यह आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। लेकिन समझिएगा हम लोग को इतना फार्मूला का यूज नहीं कर रहे हैं, बत कीजिएगा, क्योंकि आपको हम समझने के लिए इतना बताए हैं। आप लोग क्या कीजिएगा, जब आपका कोऑर्डिनेट दिल रहेगा, आपका निकालने के लिए बोल देगा कि केंद्र के निर्देशांक निकालिए, तो क्या करना है, फर्स्ट वाला को फर्स्ट के साथ जोड़ना है, सेकंड वाला को सेकंड के साथ जोड़ देना है। तो फर्स्ट वाला चार है तो चार करेंगे, प्लस टू है तो टू को जोड़ेंगे, और जीरो है तो जीरो, और तीन से हम लोग भागा देंगे। चलिए अब सेकंड वाला को सेकंड के साथ जोड़ दीजिए, तो अब छः है, ये माइनस टू है, और ये प्लस टू है, बटा हम लोग थ्री करेंगे, ये ठीक कट जाएगा, टू, ये आपका टू हो जाएगा, छः बटा थ्री तो ये आपका टू हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा ये आपका टू टू हो जाएगा। कितना निकल गया आपका, आपका कोऑर्डिनेट निकल गया टू टू निकल गया। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको शॉर्ट सी बना लेंगे। जब आपका समझिएगा एक बार, जब आपसे क्या करेगा केंद्रक निर्देशांक निकालने के लिए बोलेगा, तो हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट वाला को फर्स्ट के साथ जोड़ देंगे और तीन से डिवाइड कर देंगे, और फिर सेकंड वाला को सेकंड के साथ जोड़ेंगे और तीन से डिवाइड कर देंगे, तो हमारा केंद्रक निर्देशांक आपका निकल जाएगा। आप मिला लीजिए कि सर ऑप्शन नंबर कौन है, तो ऑप्शन आप फर्स्ट में दिया है टू थ्री दिया हुआ कोऑर्डिनेट, सेकंड में दिया है कि इनमें से कोई नहीं, तीसरा में दिया है टू टू, तो आपका टू टू वाला ना हो जाएगा जी, क्योंकि हम लोग टू टू निकाल रहे हैं इसका।
केंद्र का निर्देशांक कितना निकाले हैं? आपका टू टू आया, यह आपका क्या हो गया? आंसर हो जाएगा, हो गया। देखिए वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा।